अज़ीज़ तुलबा अस्सलाम वालेकुम। हम इन्इकास नूर सबक का मुताला कर रहे हैं, जिसमें आज हम मकर आईना और मुहद्दिब आईने के इस्तेमालात देखते हैं। सबसे पहले हम मकर आईने के इस्तेमालात देखते हैं। इन आईनों का इस्तेमाल हजाम और डेंटिस्ट के आईनों में किया जाता है। इसके बाद टॉर्च और हेडलाइट में भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। फील्ड लाइट में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और मुख्तलिफ़ शमसी आलात में इनका इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद हम मुहद्दिब आईने के इस्तेमालात देखते हैं। गाड़ियों के दाएँ और बाएँ जानिब लगे हुए आईने मुहद्दिब आईने होते हैं और बड़े मुहद्दिब आईने दुकानों में लगाए जाते हैं। इसके बाद अगला टॉपिक है हमारा आईने का ज़ाब्ता। हमें जिस्म का फासला, अक्स का फासला और तूल मासका की मुनासिब कीमत हासिल करने के लिए आईने का ज़ाब्ता इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए हमें अक्स का फासला वी से ज़ाहिर किया जाता है, जिस्म का फासला यू से और तूल मासका को एफ़ से ज़ाहिर करते हैं। इसलिए आईने का ज़ाब्ता एक बटे वी जमा एक बटे यू बराबर है एक बटे एफ़ के। ये ज़ाब्ता तमाम हालात में कुर्रवी आईने के किसी भी किस्म और जिस्म के तमाम मुकामात के लिए मुफीद हैं। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक है आईने की तकबीर, जिसे हम कैपिटल लेटर एम से ज़ाहिर करते हैं। कुर्रवी आईने की तकबीर को जिस्म की ऊंचाई एच वन और अक्स की ऊंचाई एच टू के तनासुब से ज़ाहिर करते हैं। इसके ज़रिए मालूम होता है कि जिस्म की जसामत के लिहाज से अक्स की तकबीर कितने गुना होती है। खाके के मुताबिक शय को हमेशा आईने के दाएँ जानिब रखते हैं, इसलिए शय का फासला मनफी लिया जाता है। इस बिना पर अदसे की तकबीर बराबर है अक्स की ऊंचाई बटे जिस्म की ऊंचाई, यानी एच टू बटे एच वन। इस बिना पर यह साबित किया जा सकता है कि कुर्रवी आईने की तकबीर बराबर यानी एम बराबर है नफ़ी वी बटे यू के।